संगत का मतलब है कि आप किसी कलाकार के या किसी के साथ साथ जा रहे हैं, तो उसमें हम लोगों पे बंदिश रहती है। और बंदिश भी नहीं मैं कहूँगा, वो एक बड़ा अच्छा चैलेंज है हम लोगों के लिए कि जिन कलाकार के हम साथ में बजा रहे हैं, हमारा जो तबला है, जो हमारा काम है, सबसे पहले तो उनके काम से मैच करना चाहिए, क्योंकि अगर वो ईस्ट में है तो हम भी ईस्ट में हैं, अगर वो वेस्ट में है तो हम भी वेस्ट में हैं। वो उनके हर एक कलाकार का अपना टेम्परामेंट है, बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स भी हैं। हर एक कलाकार का अपना टेम्परामेंट है, उनके मूड को समझना पहले तो, फिर उनके म्यूज़िक को समझना। अगर उनके मूड को नहीं समझा तब भी एक अच्छा संगतकार नहीं बन सकता, और उनके म्यूज़िक को समझना तब भी एक अच्छा। लेकिन मेरे हिसाब से यह है कि उनके टेम्परामेंट को, उनके मूड को भी समझना है, लेकिन उनका जो म्यूज़िक है उसको बहुत अच्छे से समझना चाहिए। उनका म्यूज़िक क्या कह रहा है। विलंबित में है तो हमें विलंबित का ही चीज़ें बजानी चाहिए। मध्यलय में अगर वो काम कर रहे हैं तो मध्यलय में करना चाहिए। किसी जाति में काम कर रहे हैं तो हमें उस जाति के ही हिसाब से अपना छंद, अपना कायदा जो भी बजा रहे हैं वो बजाना चाहिए। वो कर रहे हैं तीसरी जाति में काम, हम उसको खंड जाति में कर रहे हैं, वो मैच नहीं करेगा, संगीत से मैच नहीं होगा। जिस तरह का वो, वो श्रृंगार रस का काम कर रहे हैं, हम वीर रस का काम कर रहे हैं, वो मैच नहीं होगा। आप समझ रहे ना। वो कोई फ्रेज बजा रहे हैं जिसमें एक इबादत है, अल्लाह की एक इबादत है, ऐसा कोई फ्रेज बजा रहे हैं या ऐसी उसमें फीलिंग आ रही है, या वो ऐसा सोच के बजा रहे हैं कि मैं ईश्वर से, ईश्वर की आराधना कर रहा हूँ, अल्लाह से इल्तिजा कर रहा हूँ कि मेरे काम में अल्लाह ताला थोड़ी तासीर दे। हम वहाँ ऐसा कोई विरह रस का कोई फ्रेज़ बजा रहे हैं या आ, मतलब तांडव रस का कोई, या मतलब कुछ ऐसा बजा रहे हैं उधर कि जो उसको मैच नहीं कर रहा है, तो उससे हमारे एकम्पनीमेंट में और साथ संगत में फ़र्क आता है। जब हम सोलो बजाते हैं तो अच्छा, संगत साथ में एक और बात है कि एक तबला प्लेयर के लिए बड़ा चैलेंजिंग है कि जिस जिस जगह आप तैयारी पे बजा रहे हैं उसी तैयारी पे आपको बजाना पड़ेगा।
अगर आप बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तैयारी पे बजा रहे हैं तो तबला प्लेयर को वहाँ बजाना ही बजाना पड़ेगा, तो उसके लिए अलग से तैयारी करनी पड़ती है और उस कलाकार को सोच के जाना पड़ता है स्टेज पे कि हाँ उस कलाकार की ये तैयारी है, इस क्षण में इतनी चीज़ों में वो काम करते हैं, तो थोड़ा उनके बारे में स्टडी करके जाना मुझे अच्छा लगता है। ऐसा नहीं कि चले गए आँख पे पट्टी बांध के और वहीं जाके बैठ गया कि अब जो भी होगा स्टेज पे देखा जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। कुछ चीज़ें आपको ठीक सोच के जानी पड़ेंगी, लेकिन आ, कुछ परसेंटेज है, तीस परसेंटेज या चालीस परसेंट ऐसा है कि जो स्टेज पे भी हो जाता है। अच्छा, अगर आप सोलो की बात करें तो एक तबला प्लेयर को जब बचपन में, जैसे मेरा बेटा है या और है, बचपन में उसको सोलो की तो ट्रेनिंग देते हैं, साथ संगत की थोड़ा ही देते हैं। और जब वो काफ़ी बड़ा भी हो जाता है तो तब तक भी उसको सोलो ही बजवाते हैं। सोलो में आप एक इंडिपेंडेंट हैं, आप अपने हिसाब से सोचेंगे, अपने सोलो के लिए अपने कायदे, रेले, तिहाइयाँ, टुकड़े, गते, परने, और आप उसको कितना अच्छे से लोगों तक दे सकते हैं एक ट्रे में सजा के कि मेरे पास में देखिए सब पेशकार भी है, कायदा भी है, उसमें बढ़त भी है, टुकड़े भी हैं, तिहाइयाँ भी हैं। तो सोलो असल में तबला जो है तो एक सोलो वादा नहीं, वादा वो इंस्ट्रूमेंट ही है, एक इंडिविजुअल इंस्ट्रूमेंट है सोलो तबला। तबले को बनाया ही ये सोच के गया है कि ये एक सोलो इंस्ट्रूमेंट है, साथ संगत के लिए नहीं बनाया है। और अगर ये सिर्फ साथ संगत का इंस्ट्रूमेंट होता तो इसमें सिर्फ एकम्पनीमेंट ही होता। इतने सारे घराने बने हुए हैं इसमें, ये कभी नहीं होते। देखिए कितने घराने हैं और कितने घरानों पे अलग-अलग लोगों ने काम किया है, और हर घराना अपनी शक्ल में अलग ही है, कोई किसी से मिलता नहीं है। वो अलग बात है कि हम लोग मिला दें उसको, वो अलग बात है कि हम लोग अजराड़ा के कायदों को दिल्ली में और दिल्ली के बनारस में, बनारस के लखनऊ में, वो अलग बात है, लेकिन अपनी इंडिविजुअल उसकी एक पहचान है। सोलो तबला एक बहुत ही बेहतरीन कला है जो अनफॉर्चुनेटली अभी कम भी हो रहा है। और दूसरा दुर्भाग्य ये है कि जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं उनको ये पता ही नहीं है कि तबला सोलो भी बज सकता है या नहीं। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो इस बात को एग्री करते हैं कि हाँ सोलो तबले का भी एक प्रोग्राम होना चाहिए।